Hello friends, welcome back to style with us. आज मैं आपको बताऊंगी स्लीव्स का बहुत ही simple और ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी जाके सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको इसी तरह की लेटेस्ट वीडियो मिल सके। तो इस तरह से मैंने अपनी simple स्लीव्स को कट कर लिया है। अगर अभी तक आपने हमारे step by step simple sleeves की cutting और stitching वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर जो आई बटन दिया है उसमें जाके क्लिक कर लें। तो मेरी स्लीव्स की लंबाई है 21 इंच। ऊपर और नीचे सिलाई लगाने के बाद मेरी स्लीव्स की लंबाई हो जाएगी 20 इंच। अब हम इस तरह से स्लीव्स को फोल्ड करते हुए अपने डिज़ाइन की चौड़ाई लेंगे। तो मैं अपने डिज़ाइन की चौड़ाई लूँगी 1.75 इंच। अब हम इस तरह से फोल्ड करते हुए 1.75 इंच का हाफ ले लेंगे। तो इस तरह से फोल्ड करते हुए 1.75 इंच का हाफ आ रहा है 0.9 इंच। अब हम फोल्डिंग साइड से 0.9 इंच पर इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो इस तरह से 0.9 इंच लेते हुए हमने इसमें लाइन ड्रॉ कर लिया है। अब हम इसी तरह से इस लाइन की cutting कर लेंगे। इसमें हमने कोई भी एक्स्ट्रा मार्जिन नहीं लिया है क्योंकि साइड में हमने पहले से ही 2 इंच बढ़ा के लिया था। तो चलिए इसी तरह से इस पट्टी की cutting कर लेते हैं। मैंने अपनी डिज़ाइन की चौड़ाई ली है 1.75 इंच। तो इस तरह से मैंने 1.75 इंच की स्लीव से पट्टी निकाल ली है। और डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने इस तरह से न्यूज़पेपर लिया है जिसकी लंबाई मैंने स्लीव से एक्स्ट्रा लिया है और चौड़ाई मैंने ली है 2.5 इंच। अब हम इसका डिज़ाइन तैयार करेंगे। तो डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने इस तरह से पट्टी तैयार कर लिया है जिसकी लंबाई मैंने कपड़े के हिसाब से लिया है और चौड़ाई मैंने लिया है 1.5 इंच। अब हम इस पट्टी को इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और इस तरह से फोल्ड करते हुए इसमें हाफ इंच की पट्टी तैयार कर लेंगे इस तरह से। तो चलिए इसी तरह से पहले पूरी पट्टियों में सिलाई लगा लेते हैं।
तो इस तरह से मैंने सभी पट्टियों में सिलाई लगा ली है। पट्टी की चौड़ाई है मेरी हाफ इंच। अब हम इन पट्टियों को इस तरह से न्यूज़पेपर की साइज में कट कर लेंगे। इस तरह से, और सभी पट्टियों को इस तरह न्यूज़पेपर के ऊपर रखते हुए दोनों साइड इसी तरह से सिलाई लगा लेंगे। तो चलिए अब इसमें सिलाई लगा लेते हैं। अब हम इस तरह से इक्वल गैप देते हुए पूरी पट्टियों को इस तरह से न्यूज़पेपर में स्टिच कर लेंगे। इस तरह से अब हम दूसरी साइड भी इसी तरह से सिलाई लगा लेंगे।
तो इस तरह से हमने सभी पट्टियों को न्यूज़पेपर में स्टिच कर लिया है। अब हम ऊपर वाली पट्टी को इस तरह से स्लीव से मिलाते हुए और स्लीव्स के पल्ले को इस तरह से फोल्ड करते हुए इसके ऊपर एक पैर की सिलाई लगा लेंगे। इस साइड सिलाई लगाने के बाद दूसरी साइड को भी हम सेम इसी तरह से इसके ऊपर रखेंगे और इसमें भी एक पैर की सिलाई लगा लेंगे। तो चलिए इसी तरह से दोनों साइड सिलाई लगा लेते हैं। इस तरह से अब हम दोनों साइड ऊपर टॉप स्टिच लगा लेंगे।
इस तरह से। तो इस तरह से हमने अपने डिजाइन को स्लीव्स के साथ जोड़ लिया है। अब हम ऊपर की साइड से इसी तरह से स्लीव्स को कुर्ती के साथ जोड़ लेंगे और नीचे की साइड से इस तरह से पट्टी लगाते हुए इस पट्टी को फोल्ड कर लेंगे। अब हम इसमें डिजाइन बनाएंगे तो सबसे पहले हम इसका सेंटर पॉइंट ले लेते हैं। इस तरह से। अब हम इसमें इस तरह से गैदर्स बनाएंगे। और इस तरह से धागे को खींचते हुए इसमें डिजाइन बना लेंगे। अब हम इन डिजाइन के ऊपर इस तरह से मोती लगाएंगे। और सभी डिजाइन को इसी तरह से कंप्लीट कर लेंगे। डिजाइन तैयार करने के बाद हम अपना न्यूज़पेपर भी निकाल लेंगे और इसी तरह से पूरे स्लीव्स को कंप्लीट कर लेंगे।